नहीं और छे मेने से आज ब्रंदावन में बैठे हैं एक दिन प्रभू उद्धव जी जब प्रभू के पास आने लगे हैं तो मा ये सोदा कह रही है उद्धव मेरे लाला को एक संदेशा कह देना कि मेरा लाला जहां पर भी रहेगा आनन्द में रहे उसको यहां समय हो तो आ जाए ने तो कोई बात नहीं मेरा लाला जहां पर रहे प्रशन न रहे तो उद्धव कहने लगे कि मा उद्धव तुमारी याद में रोते हैं रात्री में अग्द रात्री में बेट करके सेया पर तुम्हारी याद में रोते रहते हैं। और तो सब ठीक है लेकिन तुम्हारा प्रेम जो है उसको रात्री में सोने नहीं देता। मेरे से एक बात कहिए कि मेरी मैया से कह देना। उधो मैया को सुनेयों तेरों लाल दुख पावे मैया को सुनेयों। कोई न मुख धोवे ताते जल अचरजन सभारे माखन रोटी नामन जाने कनवा कह कोई ना पुकारे। अरे बाबा अनन्द अंगुरियां गह गही नित्मों ही चलनों सिखावे। मैं जब गउचरण करके आता था ना तो मेरी बाबा मेरी माता था क्यों जान मुई हंस सुले तों धूरी पोँच ही यसे लपटावे। उधो मैया ते जा कईयों तेरों लाल दुख पावे। मा ये सुधा कहती है कि उध्धव। अब तुम जा रहे हो तो इकना कह देना कि मेरा लाल जहां है प्रशन रहे सुखी रहे। उध्धव जी वापिस व्रंदावन से मतुरा आते हैं। जैसे भगवान को देखा तो उध्धव जी प्रभू को टाटने लगें। प्रभू आपकी याद में पुरा व्रंदावन रो रहा है आप लिस्टुर हो करके यहां मतुरा में बेठे हो। प्रभू कहने लगें उध्धव जरा आखे बंद करो तो उध्धव ने आखे बंद की तो बगल में राधार आने बेठी है। उध्धव तुम ज्यानी जरूर थे लेकिन तुम्हें प्रेम की भासा मालूम नहीं थी। मैं ब्रंदावन को कभी नहीं छोड़ सकता। ब्रंदावन मेरा नित्त्य घर है। ऐसे प्रभू आज मतुरा धीपती बने है। जब कंस को मार दिया था ना तो कंस की पतनी अस्ती और प्रापती जरासंद के यहां पहुँची है। अपने पिता के यहां पर जाकर कहने लगी कि हमारे पती को भगवान कृष्टन ने मार दिया है। जरासंद ने कई बार मतुरा के उपर आकर्मन किया है पंद्रे बार, सोले बार, सत्रे बार आकर्मन कर दिया तो एक दिन प्रभू अपने भाई बनराम जिसे कहने लगे बनराम भाईया जब से अपन इस मतुरा नगरी में आये हैं तब से ये जरासंद चेन से बेटने नहीं देता सत्रे बार अक्षरोनी शेना लेकर के मतुरा पर आक्रवन किया है प्रभू सब शेनिकों को मार देते थे और जरासंद को छोड़ देते थे महराज आज जरासंद ने कई ब्रामनों को पाठ करने के लिए मेरे लिए मंगल काम ना करना की अब की बार मुझे विजेश प्राप्त ओजा अगर विजेश प्राप्त नहीं होगी तो मैं आते सेसे सब ब्रामनों को सूली पर लटका दूगा आज सभी ब्रामन चिंता करने लगे प्रभू आप रक्षा करना हमारी जरासंद जैसे अक्षरोनी शेना लेकर के मतुरा में आकर्मन करने लगा भगवान ने विश्व करमा को आदेश दे दिया कि समुद्र में हमारी द्वारिका का निर्मान कर दो रातु रात विश्व करमाजी ने समुद्र के अंदर में द्वारिका का निर्मान किया है इधर जरासंद ने आकर्मन किया साथ में काल्यवन नाम का एक असुर लेकर के आया है काल्यवन को एक वरदान था कि उसको यदुकुल के अंदर में कोई भी विक्ति जनम लिया वा मार नहीं सकता था प्रभु भी यदुकुल में ही तो अवतार लिय ला तो आज काल यवन को साथ मे लेकर के आये भगवान ने पूरिशेना को मार दिया जब काल यवन भगवान के सामने आने लगा तो भगवान आज युद्ध के मेदान को छोड़ करके दोड़ने लगे तो आज प्रभु का एक नाम पड़ गया रन छोड़ बले रन छोड़ भगवान की बल्दरामची कहने लगे रे कनिया ये क्या कर रहा आपनको लोग रन छोड़ कहेंगे बगवान कहते हैं कि माखन चोर कहते हैं चित चोर कहते हैं रण छोर और से काल्यवन के पीछे दोड़ते प्रभु आगे बड़े और एक मुच्खुंद नाम के महराज सो रह ते उसको अपना दुपट्टा उढ़ा करके भगवान एक व्रक्ष के पीछे जाकर के छिप गए हैं कालियमन दोड़तावा आया कालियमन ने समझा की ये कनया यहां पर ओड़ करके सो गया है छिप गया है मुझकुंद महराज माँ पर सो रहे थे कालियमन जाकर के मुझकुंद महराज को अपने लाते मारने लगया तो मुझकुंद महराज ने जैसे ही आखे खोली और खोलते से ही कालियमन जल करके भस्म हो गया मुझकुंद नुहाराज कौन थे परिक्षित ने पूछ लिया एक बार देवताओं की सहाइता की थी तो देवताओं से वरदान मांगा उनकी जीतोने पर तो देवताओं ने कहा मुझकुंद कुछ वरदान मांगो तो मुझकुंद ने एक ही बात कही कि देवताओ अब मैं भोत ठक गया हूँ मैं सोना चाहता हूँ और मुझे कोई जगाएगा मेरे सामने जो भी आएगा वो जल करके भस्म हो जाएगा तो देवताओं ने कहे दिया थदास्तो हूँ देखो भई सोने बराबर सुक नहीं रोने बराबर दुख नहीं मुझकुंद मरा सो गए तो भगवान ने देखा है का सोय सोय पूरा जवाना चला जाएगा तो भगवान ने इस प्रकार से मुझकुंद को भी जगा दिया और समस्त मतुरावाशियों को प्रभु ने योग माया से रातु रात द्वारिका के अंदर में सुला दिया आज प्रभू द्वारिका के अंदर पदारपण हुआ है, समस्त मथुरावाशी द्वारिका के अंदर आए है, प्रात्यकाल हुआ सब लोग जगे, कहने लगे ये कौन सा नगर है, इसका द्वार का है, इसका द्वार का है, तो उस नगरी का नाम पड़ गया द्वारिका, भगवान ने देखा कि अब हम हमारी अवस्ता 25 वर्ष की हो गई है अब हमारा विवा होना चाहिए और विवा हो के से अभी बड़े भाय साथ तो बेठे हैं बल्दराम जी बेठे हैं न तुम्हाराज एक रेवत नाम के राजा थे सत्य यूग में उन रेवत महराज के एक कन्या थी जिसका नाम था रेवती उसकी लंबाई इतनी बढ़ गई थी बीस पिट लंबी थी वो कितनी बीस तो नारजी से पूचा नारजी इस हमारी रेवती के कोई वर्ष है क्या लाइक तो नारजी ने कहा कि द्वारी का में वसुदेव जी का बड़ा लड़का है जिसका नाम है बलराम उसके साथ में आप विवा कर दो तो रेवत ने पूचा महराज इसकी लंबाई कितनी बोले लंबाई तो उसकी छेपुटी है तो महराज ये जोड़ी कैसे जमेंगी बोले बलराम जी जो है इसके मस्तक पे हाथ रखेंगे ना तो जोड़ी बराबर की हो जाएगी भराल दुरेवत नाम के राजा दोरीका में गए वस्तुदेव जी से मिले वस्तुदेव जी से बात करके कहने लगे कि आपके बड़े बेटे बलराम के साथ में हमारी कर दोड़ी कैसे जमेंगी तुम्हारी कन्या तो 20 फिट की है, हमारा बल्राम 6 फिट का है तो बले आप बुलाओ तो सही, बल्राम जी को बुलाया और कहा कि बल्राम इस कन्या के मस्तक पे हाथ रखो तो बल्राम जी ने कोई सीडी विडी लगाई होगी लगा करके जैसे कन्या के मस्तक्स बेहात रखा तो दोनों की जोड़ी बराबर हो गई भगवान का साथ में बल्गरामजी के साथ में रेवती कन्या का विवा सानंद संपन कराया बोले रेवती रमन भगवान की जिए अब तो हमारे कनया जी का विवा की तैयारी होने लगी भगवान कहने लगे हमारा विवा हो कैसे कौन कन्या देगा हमको लोग चित चोर कहते हैं माकन चोर कहते हैं रन छोड कहते हैं हमारे को ऐसे तो कन्या मिलने वाले नहीं है तो नारजी आते थे नारजी को खूप स्वागत करते लट्टू खिला ले नारजी आप सबसे के घुमते रहते हो कोई कन्या देख करके हमारा भी विवा करा दो ना नारजी ने कहा कि इतने लट्टू खिलाए तो कराना ही पड़ेगा अब नारजी सब्ज़ के घूमते रहते थे नारजी अपने नागपुर के पास ले एक कॉंडिन पर सुना नगा तो कॉंडिनेपुर के राजा भिस्मक के पास गए है तो भिस्मक ने एक बार नारज्य से पूछा नारजी हमारी कन्या रुक्मनी विवा योगं यह कुछ है ओप तो सब जोटे के घूमते रहते हूं हमारी कन्या के लाइक कोई वर ध्यान में हो तो बताओ हैउ तो नारज्य कहने लगे कि आपकी रुक्मनी के लाइक एक वर है तो द्वारिका में वसुदेव जी का छोटा बेटा भगवान कृष्ण है और भगवान की बढ़ाई करने लगे तो रुख्मणी जी बास में खड़ीती रुख्मणी जी ने सुन लिया बोले इतने बंसाली हैं इतने बंसाली हैं कि साथ दिन तक गोवर्धन बर्वत को अपनी कनिष्टि का अंगुली पर धारण किया है और भिश्मणी महराज क्या बताएं कि इस त्रिभवन के अंदर में उनके बराबर कोई सुन्दर नहीं है और सोने की कोई कमी नहीं है उनका पूरा द्वारिका स्वर्ण से बना हुआ है सोने की द्वारिका कहते हैं उसे लोग तो रुप्मणी जी ने तो उसी दिन से भगवान द्वारिका धीश को पती रूप में मान लेती है रुप्मणी का एक भाई है रुप्मी तो वहें अपनी बहन का विवा की बात शिसुपाल एक राजकुमार है उसके साथ में कर रखी है कि हमारी बहन रुप्मणी का विवा है शिसुपाल के साथ करेंगे माराज रुप्मणी ने तो उसी दिन से अपने पती के रूप में भगवान कृष्ण द्वारी का धीश को मान लिया रुप्मणी जी के घर में एक ब्रामन देवता आया करते थे उन ब्रामन से रुप्मणी कहने लगे कि ब्रामन देवता आप एक बात बताओ मैंने पती रूप में भगवान कृष्ण को मान लिया है और मेरा भाई जो है मेरे विवा की बात शिसुपाल के साथ में कर रहा है तो मैं क्या करूँ तो उस ब्रामन देवता ने कहा कि आप एक पत्तर लिख दो वो पत्तर में पहुचा दूँगा द्वारिक अधीस के पास तो आज रुक्मनी जी ने बहुत सुंदर पत्तर लिखा है उस पत्तर में साथ बाते रुक्मनी जी ने लिखी है देखो आज कल भाई किसी को के देंगी पत्र लिख दो तो साइथ पत्र लिख नहीं भुल गए ना आजकल तो तुरंती फोन पे बात हो जाती है मोबाईल पे वाट सब देख लेते हैं तो आज रुक्पनी जिने सुंदर पत्र लिखा सोने की साइथ से कि शृत्वा गुणान भुवन सुन्दर शंद्रतांतेई निर्ष पर्म विववई हरतंगतापमुस्रियम। रुक्मण जिने साथ वाते पत्र में लिखी है पहली बात क्या लिखी है शृत्वा गुणान भुवन सुन्दर। लिखें लिखें है की बाहते है की बात्वी करतीश हृत्ति जिने सकाझती। कि शृत्यकश प्रिष्णन में खानने समान ऊत्रत्ला हम सुन्दर अमुवन सुन्द्र॥ कि मेरा पती चाहिए एक रुपया नहीं कमाए लेकिन सुन्दर होना चाहिए कन्य क्या चाहती है मेरा पती सुन्दर होना तो अपनी कन्याओं को कोई काले कलूटे को मत दिया कर श्रीहरी भगवाने की मा क्या चाहती है कि मेरा दामाद जो है पेशेवला होना चाहिए काला या गोरा रंग तो दोई होते हैं या तो काला होगा या गोरा होगा लेकिन मेरा जमाई है मेरा दामाद है वो पेशे वाला होना चाहिए पिता क्या चाहते हैं कि मेरा दामाद पढ़ा लिका होना चाहिए नागपुर छोड़ करके बंबई चला जाए तो भी कमा के खालेगा तो पिता चाहते हैं कि मेरा दामात पढ़ा लिका होना इंडिया छोड़ कर अमेरिका ही चला जाएगा तो कुछ ने कुछ काम कर लेगा शुत्वा गुणान भुवन सुन्दर शन्न तांतेई निरवश्य परम विववई हर दंगतापम श्रियम आज प्रभू लुक्मनी जी दूश्री संबोधन में लिक रही है कि हे क्रिश्न मेने तो आपको पती रूप में मान लिया है चाहे मेरे को हजार जनम लेना पड़े लेकिन मैं पती रूप में आपको ही वर्ण करूँगी तीसरे संबोधन में लिक रही है कि मैं आग में जल जाओंगी कुए में कूद जाओंगी समुद्र में कूद जाओंगी लेकिन विवा करोंगी तो केवल आपसे करोंगी चोते संबोधन में लिख रही है हे कृष्ण मैंने आज तक कोई पुन्य किया है तुलसी सेजा है ब्रामनों की सेवा की है उसके फले स्वरूप आप मुझे पती रूप में प्राप्त हो जाना अन्त संबोधन में लिख रही है की एक कृष्ण किसी सेर को सिकार मिलने वाला गीदर लोग नहीं ले जाए एक सेर का चित्र बना दिया और कहने लगी कि सेर को सिकार मिलने वाला कोई गीदर लोग नहीं ले जाए इसलिए मैं आपको उपाय बता रही हूँ हमारे गाओं के अंदर ऐसा नियम है विवा के एक दिन पहले देवी की पूजा करने के लिए जाते है उस देवी की पूजा करने के लिए मैं आऊँ उस समय आप मुझे आ करके अपने साथ ले जावे श्रीहरी भगवान नहीं कीजे और आज वो पत्तर लिख करके ब्रामन देवता को दे दिया ब्रामन देवता दोड़ा दोड़ा द्वारी का पहुँचा जैसे द्वारी का पहुँचा भगवान द्वारी का दीश से मिले द्वारी का दीश को ब्रामन देवता ने पत्तर दिया पूचा कहां से आये हो फुले कुंडिन भुर्षे आये हैं रुप्मनी आपको बहुत चाहती है वो आपको एक पत्तर लिख करके भेजी तो भगवान ने देखा कि रुप्मनी मेरी भक्त है मुझे प्रेम करती है, मुझे चाहती है तो है ब्रामन देवता तुम ही अपने मुक्षे सुना दो ना इस पत्तर में क्या लिखा है देखो ये वेक्तिगत पत्तर है वो किशी को देना नहीं चाहता ना लेकिन भगवान कहते हैं कि मैं ब्रामन के मुक्षे सुनगा तो मुझे अतियानन दाएगा देखो भागवत कहता तो आजकल आप खुद लाकर के बाजार से पढ़ सकते हैं लेकिन भगवान कहते हैं कि यही भागवत आप ब्रामन के मुक्षे सुनो तो मुझे अतियानन दाता है श्रीहरी भगवान की तो भगवान रुकमनी का लिखावा पत्र उस ब्रामन के मुख से सुनें और गदगद हो गए कि रुकमनी जी मुझे प्रेम करती है अब तो रुकमनी को अपलाने ना चाहिए तो भगवान ने जो पत्तर था वो अपने तक बज़े उठे हैं रत लेकर के ब्रामन देवता को सात्म लेकर के कुंडिनपुर की और प्रभु पदार पन कर जाते हैं इधर रुक्मनी जी अपने सक्षियों के साथ में डेवी की पूजा करने के लिए जा रही है जैसे ही भगवती रुक्मनी आज देवी की पूजा करने के लिए सक्षियों के साथ गई है सक्षियों ने देवी क्या पूजन किया है अब रुक्मनी जी प्रार्थना कर रहे तिहें देवी मुझे पती रूप में भगवान प्रिष्ण की ही प्राप्ति हो तो आज रुक्मनी जी मा देवी शे प्रार्थना कर रही है जैसी प्रार्थना की है भगवती देवी के गले से एक हार अपने आप तूट करके निचे गिर पड़ा सक्या कहने लगें कि रुक्मनी ये सुब संकेत हुआ है रुक्मनी जी अत्यंत आनंदित हुई है इतने में ब्रामन देवता आये है और रुक्मनी जी कहने लगें कि रुक्मनी जी थोड़ी देर के अंदर भगवान द्वारी का दीश आकर के तुम्हें ले जाएंगे भराज रुक्मनी को सुब संकेत हुआ है रुक्मनी जी की बाईं आँख भरुकने लगी देखो आदमी की जीवनी आँख और महिलाओं की दाईं आँख भरुके तो ये सुब संकेत बताया है लेकिन ज्यादा है फ़रुके तो डोक्टर के पास चले जाएंगे यह समझ कहना है कि ये सुब संकेत हो रहा है थोड़ी भरुके जब तो आज रुक्मनी को सुब संकेत हुआ है इतने में ब्रामन देवदा आकर के रुक्मनी जी को सुब संदेश देते है कि अब थोड़ी ही समय के अंदर में द्वारिकाधीश आकर के तुमें ले जाएंगे रुक्मनी जी देवी के मंदिर के सामने बेट करके ध्यान कर रही है सखिया भगवार का मंगल गान कर रही है गोविंद में रो है गोपाल में रो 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 है गोविंद में रो है गोविंद में रो है गोविंद में रो है गोविंद में रो है घ्याय भगवान की रो है आज रुक्मनी जी के साथ मैं सखी आई है। रुक्मनी को सुब संकेत का पता लगा तो आनंदित हुई है। शिशुपाल जी दूला बने घुम रहे हैं। और इधर भगवान द्वारिका के अंदर में रोज उठ करके अपने माता पिता को प्रणाम किया करते थे। आज केवल बल्राम जी आये हैं कनया नहीं आये। वसुदेव जी ने पूछा बल्राम आज लाला नहीं आया। बोले अभी पता लगाता हूँ। तो आज बल्राम जी चार उत्रब देखे द्वारबाल से पूछा। द्वारबाल ने का कि आज सुबर सुबर चार बज़े ही करें या उठ करके हैं। पता नहीं कहां गए हैं। इतना कहा करके गएं कि भाई आप बूछे तो इतना कह देना कि मेरे तक्या के नीचे में एक पत्तर पढ़ा। बल्राम जी दोड़े दोड़े गए, तक्या के नीचे से पत्तर लिया। पढ़ा। वसुदेव जी को कहने लगे कि देखो फिता जी कृष्ण तो विवा करने के लिए कुंडिनपुर तो वसुदेव जी कहने लगे कि विधर्व के राजा बिस्बक ने अपने कन्या रुपनी का विवा माना है हमारे भी पत्रिक आई है मैं जाता या तू जाता या कृष्ण चला गया अच्छा हुआ एक नएक को जाना था तो बल्दराम जी कहने लगे वो विवा में संग्लित होने के लिए नहीं गए वो तो खुद विवा करने के लिए गए हराज बल्दराम जी ने देखा वहाँ पर युद्ध होगा बड़े बड़े राजा महराजा लोग आएंगे तो बल्दराम जी अपनी शेना लेकर के कुंडिन गुर्की ओर आ रहे हैं देखो कई बातें इसारे में की जाते हैं देखो इसारा कैसे किया जाए आपको उधारन से बसाता हूं कि एक ब्रामन देवता किसी के यहां भोजन करने गए जो भोजन करा रही हो माता जी सब कुछ ब्रामन देवता को दे दिया लेकिन पापड देना भूल गई थी क्या देना पापड नहीं दिया अब ब्रामन देवता भोजन करने के बाद में पापड मांग तो सकते नहीं सरब आ रही थी और कहने लगे इधर उधर देखने लगे तो वो माता कहने लगे कि ब्रामन देवता क्या देख रहे हो बोले आपका घर तो भोत पक्का है हमारा थोड़ा पच्चा घर है तो कल राती में एक सांप निकला कितना बड़ा था भराज बोले यहां से लेकर के वो पापड पड़े है ना इतना लंबा था बोले भराज वो सांप की बात सोड़ो में तो पापड देना भूली गई थी आपको आप तो पापड दो तो देखो कई बातें इशारे में की जाती तो आज बलराम जी पत्र ले करके दोड़े हैं और इधर भगवान रत ले करके इतने तेजी से रत दोड़ाते हुए आए हैं और रुप्पनी जी जैसे ही प्रणाम करके बाहर की ओर देखी तो भगवान रत से दोड़ते हुए आए और रुप्पनी जी का हाथ पकड़ करके द्वारीका की ओर ले गए हैं पुर द्वारीका दीश भगवान की जे हो आज रुप्पनी जी का हाथ पकड़ करके द्वारीका दीश ले गए हैं सब सैनिक लोग देख रहे हैं ले गए, ले गई and, ले गई, लेग गए अर्खिष्यु फ़ाल तो दूला बनकर रह गए और रह गए और आर को धीर साये रुपवनी जी को साथ में ले करके दोड पड़े बल्द्राम जी महारक में बिले हैं बल्द्राम जी ने कहा कि कृष्ण बता के नहीं आया आ करके रुक्मनी जी के भाई के साथ में युद्ध किया है रुक्मनी अपने भाई को समझाती है और भगवान द्वारी कादीश आज द्वारी का में रुक्मनी को ले करके आते हैं और भगवान द्वारी कादीश का प्रथम विवा हो रहा है तो वसु देव जी ने अपने द्वारी चादीष भगवान कृष्ण क Cross Nhungar किया है और फिर उद्वानेज। तो अभी द्वारी काधीष का प्रिभवान का रत पूरीस भारी का में किрьण खुमेगा वो तेरा किस ने किया, संह Ñर सामने ते रा किस ने किया, संहऑन सामने तुलहासा लगे दिलदार सामरे तेरा किसने किया सिंगार सामरे तेरा किसने किया सिंगार सामरे मस्तक्पर मलियागिर चंदन के सर तिलक लगाया मस्तक्पर मलियागिर चंदन के सर तिलक लगाया मोरम्पुट कानों में कुंदल इत्र बहुत बरजाया बोर मूट कानों में कुंदल इसे बहुत बर्शाया महत का रहे दर्वार साबरे महत किता है दर्वार साबरे बोर महत किता है दर्वार साबरे महत किता है दर्वार साबरे बोर महत किता है दर्वार साबरे महत किता है दर्वार वो बागों से करियां तुल तुल कर सुंदर यार बनाया रहे सलामत हाथ सदा वो जिसने तुमें सजाया वो रहे सलामत हाथ सदा वो जिसने तुमें सजाया वो जिसने तुमें सजाता रहे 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 तुमें स बोल का नहीं या बोल कुए में कौन सभज सुनाओ अर बोल का नहीं या बोल कुए में कौन सभज सुनाओ अर इसा कोई राग बता दे तू नाचे में गाओ तो विज़ा कोई राग्यु था दे कुणा जे में गा तो अम बिनाज दा रहू हर बार सावरे मैं चाता दुखू में हर बार सावरे ते किया जार सावरे ते ला किसी ने किया मिशार सावरे ते लगे दुल्हासा दिल्दार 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 सावरे आज द्वारिका अधिस का संदर शंगार किया है समस्त द्वारिका के लोग भगवान के संदरियों को देख करके वेसे ही प्रभु संदरी हैं लेकिन आज दूले बने हैं तो और ज्यादा संदर लग रहे है भगवती रुप्मनी का संदर शंगार किया है आज भगवती रुप्मनी संदर शंगार करने के लिए सखियां साथ में आई है संदर शंगार रुप्मनी का हुआ है सखियां रुप्मनी को क्या-क्या संगार किया है इस बजन के माध्यम से देखिए आओ मेरी सक्षियों मुझे मेहदी लगा दो मुझे ऐसी सजा दो मुझे स्याम सुन्दर की दो लरंगा दो मुझे स्याम सुन्दर की दो लरंगा दो तेकिये अभी भगवान का विवा होने वाला है ना अपने घर में विवा होते हैं तो कैसे ठुमठ ठुमठ करके नाचते हैं तो अभी भगवान आ जाए फिर अपन वज़न गए तो सबको नाचना है अभी जिसको नाच नहीं आता हो तो मैं सिखा दू आपको आता है दोनों हाथ यूँ करो और एसे एसे करके एक बार गोड़ी प्रेक्टिक्ष कर दो अर्निंग कर दो फिर अभी वगवान आ जाएके तो सबको खड़े होकर नाच नाच ना आओ मेरी सक्यों मुझे पहती लगा दो महती लगा दो मुझे सीन सजा दो मुझे जादो मुझे कैसी सजा दो मुझे जादर की दुलगत पैना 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 दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर, एसे पहनो छूडी जो कभ हुना तूटे ऐसे पेरो चूड़ी जो कब होना ढूते जनी सुहां की जिदिया लगा दो मुझे स्याम संसर की दुलहन बना दो मुझे स्याम संसर की दुलहन बना दो ये हो बगजी का सुर्मा मैं आथ में लगाऊंगी दुल्या से नाता तोड़ उनकी हो जाऊंगी साथ पुरू को मुला के लिए तेरे तो पड़वादो जाथ पुरू को मुला के लिए तो पड़वादो तो जो बुला के तो के तपड़वादो तरी की दुरगर बैदा रहो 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 मुपाने के घंगरों में उनको रिजाओंगी मुपाने के घंगरों में उनको रिजाओंगी मुपाने के घंगरों में उनको रिजाओंगी मुझे शाव सुंदर की जुलहन बना दो आओ मेरी सक्यों मुझे महनी लगा दो महनी लगा दो मुझे ऐसी सजाओंगी मुझे शाव सुक्त हरे कि जुलहन बना दो का दो अ नवम फ्रण बल्याओंगी मुझे शाव संदर की जुलहन बना दो पहल्याओंगी बुलिल्यौकमनी बल्ला भकमाने की द्वारिका आध हिसे की इतनी जूर से मत बोलो आवा वाव आवा और जाए जाए लोग शांसी बनाए रखें बस दो मिनट की खता है देखो सब लोग बेड़ जैंपने अस्तान पर क्या हो लिए रुक्मरीजी और गौरीकादीस कड़े रेके और सब बेड़ जाए अपने अस्तान पर देखो इस्तेस पर विजो हैं सब अपने अस्तान पर बेड़ जाएं केबल द्वारीकादी स्वर्गवान और रुपुरी दिखड़े रेंगे स्रीमत बंक जविष्टरो हरिःरो वायूर महंद्रो नले चंद्रो और भरास्का सिप्रात वरणं प्रेता दिपादी ग्रहा शुभ मंगलं सावेथाने सावेगाणे सुबह मंगलं स्रावन भाने शावेचाने सुबह मंगलं शुग मंगलं चाहिएश्टरे फुरुषो तम भरुद्वग सावेचाने साय यासनम वाहनम लिदात्मा विःगे सवरो जमनिकां माया जगन्दो हिरी शुभ मंगलं कीमद्त वंकज विष्टरो हरीः रो वायो महंद्रो नलै चंद्रो भास्टफ्टिवाद वर्णं प्रेतादिपादि ग्रहा सुख मंगलं सामेथा सुख मंगलं सामेथा अधि हरी भगवान की प्रुप्रिजी मलत ने मंगलं भगवार विष्णों मंगलं करवड़त भजर मंगलं भुंडरी का अक्षभंकर आयस्तरो हरी अधिस भगवान घीदी ये हो अब ने को वई जो ये भगवान के प्रीजे चावल हैं जिसके घर में लड़का लड़की का विवा नहीं हो रा विवायोके हो गए हैं तो भगवान के ये अक्षत लेकर के जाना अपने घर में रखना भगवान की क्रिपा होगी तो जिक्रे उनका विवाब हो जाएगा और अब देखो अपने घर में विवा हो तो कैसे नाचना कमर मटका मटका के तो जो भगवान के विवा में थोड़ सी कमर मटका देगा तो दुनिया के आगे उसको नाचना नहीं पड़ेगा तो देखो एक दो भजन गाएंगे सब लोग नाचना फिराटे करेंगे और फिर प्रशाद देकर आप ये दास्तान जाएंगे वो आज मेरी श्याम के साधी है वो जे साल अब इतना है सारे संसार के साधी है आज मेरी श्याम के साधी है आज मेरे श्याम के साथी है हेँ, वो टागे साधी है स्यांको सलसक्या मंगल कावे और पाल बगा रहे माजे सलसक्या मंगल घावे और पाल बगा रहे माजे मंगली परस बुले कर सखीना फार कठानी है आदि पर शाम के साथी है ने दो पार के साथी है शाम के साथी है ने को बार के साथी है आदि पर शाम के साथी है सिर्मोर मुखट पहनाए जादा को दूल बनाए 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 को दूल इसा सुंदर दफियों की वि'Tरार मुखट पहनाए जाद शाम के साथी है जाध साथी है में को बार क्साथी है साथी है मेरे को बाज साथी है आई तक खैङ Forbes नाजी डिया मुआ है हाई दो दुद निरस ले । जब जे हम आनी सबसक्या मंगल लिखावे और पाल बजारे बाजे मंगल दल से कुले कर सखियादार बठानी है आज बर शाम के साथी है में गोबाद आज बर शाम के साथी है में गोबाद है आज बर शाम के साथी है आज बर शाम के साथी है मुकुते सीरे मोरे का मेरे चीते चोरे का मेरे चीते चोरे का मेरे चीते चोरे का मेरे चीते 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 च कमल लिल जारे तिरे नेनों को देखे कजनी के पे भूली रखाएए तिरे नेरी सुचरी के ओआरे के ये मुख़़ा नी हाएएए तो जाने ने ने मे तुझे नकिष्ट तुझे नकिष्ट कार के तट नकिष्ट कार के मुकुचे सिरी मौलका मेरे जीते को रिका मेरे जीते को रिका तुन्हे न न न न न न न न me स्राओ के अर्जी नह चुन्हे न न सरका लेते हैं कि मैं तुपाक अटिक हो गई और दूदो बन्ध Сथया मिया अउना की बागी बन दो कि इसलिया देला के बागी जन्दधईर राखान के बागी जन्दधईर रही वाउटा है जेहाए जेहाए ऑज दो जेहाए केपे बिना प्रकास के उजला हो नहीं सकता और बिना दिल के कुई दिल वाला हो नहीं सकता और चुनों बजये मैं श्याम ने भजनों में ताली ऑष श्याम का दिवाना वो नहीं सकता वाले हो भाके में हर dú fibreी जल में तू श्याम ना ना में की जर चोथी जला दिते आएगा, आएगा मेरा साविरा, दिल से गुलावि दे अले शाविरी सरकारी की आएगा, आएगा मेरा साविरा, दिल से गुलावि आएगा, आएगा मेरा साविरा, दिल से गुलावि दे दिल मेरा साविरा, दिल मेरा साविरा, दिल से गुलावि दे आये गा, आये गा मेरा सावई दूमे मुला तके नावे खीमद यक कोजए एक कार ऑप ऐसंद है करें वादे टिर्ड़ से उतार अरे लादे जख़ारी पजए भारे लादे जा फुड़ जान पार मिलादे शुड़ार से भूने है जामी के वादे लादे रादे पल्ड़ सुड़ है। में को अनिक्यों दोगें सब करें अनिसे नवांडेना ने करा है। आई हाई! अब आठी करें को दोख höld अनिकी जनको दूर मचाना है पर आपना धूर मचाएंगे को अगहाए। वह रायर लिए है इसे इन प्रवाव की साथ को आते रखे चलिवान सुजा चक्षो सुजो अजायत है श्रोता द्वायस प्राण से मुकादग धीर अजायत है श्रीमागवत भगवान की है आरती पापियों को पाप से है तारती श्रीमागवत भगवान की है आरती पापियों को पाप से है तारती श्रीमागवत भगवान की है आरती पापियों को पाप से है तारती ये अमरगंद ये मुक्ति पंद ये पंचम ने दनिवाला लग जोती जगाने वाला ने अमरगंद ये मुक्ति पंद ये पंचम ने दनिवाला लग जोती जगाने वाला हरि नाम नहीं हर तारती पापियों को पाप से है तारती ये मागवत भगवान की है आरती पापियों को पाप से है तारती कर दो कर दो कर दो कर दो हर दर्श कराने वाला कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो निया। दिनों को माम से है तार्षी आपियों के रखिवान की है अर्षी आपियों को माम से है तार्षी जेहो ये मधुळ कोल मध Gabe aware Whisth लिए वनुर कोल जटन दिकोल सन वासितका ने वाल विकनी को बनाने बा- जे खागुळ कोल बनांगे कोल सन वाड़ को बनाने वाल वाल- गवादुन भॉल जज वंद भॉल जद आगवाद। पताने बारां पिकरिको बनाने बारा वी राम यही घंशा मेदी प्रभु दिन वई आगे हार्खी पादी उन्मुकाब से लेकार्खी कुछ आप याज़ी है याज़ी, कापियों को पापसी है नाज़ी कुछ आप याज़ी है याज़ी, कापियों को पापसी है नाज़ी मेख वुद्वरू नौबर कुछारी साले हुद्धि याज़ी है कापतलन्दन जाली, और वापाई नाज़ी दियाज़ी पाड़े वाइघनाट कादी। श्वक पूरिक तक माद। जोमे मेअ गये खिंति, सुनिन सुनिट fu ampli निने तक अचियाख्टी taşनि आ रस्मी पाग लितायरो लो riotsेंवे श्म्त्यो श्वांत वर्ट्रियू श्मत्यि रहिस् Does Dans शांति रोकत ते यहर स्वांति ही वरत्स ते यहर सांतिर विष्वे देवा, शांति प्रम शांति, सर्वर्गुम शांति, सांति रेवा सांति, सामा सांति वेधी जलेन स्वीतरी गरनं, आत्मा विवंदनं, परमात्मा विवंदनं, अदपंत्र पुष्वान जरिम्वा ओम जगेन जगेमे जंत दिपास्तानि धर्मानि प्रदमान्यासन्द तेहना गम्माहिमान है सचन्द त्रपुर वेशात्याह संति दिवाहा ओम विष्वत चक्षुरत विष्वतो मुखो विष्वतो भाहु रूता विष्वतो सबाता संभाहु भ्यां धामतिशंद पतत्रिद्यावा भूमी जानायं देव एकाह ओम एकतंताय विदमाहि वक्रतुंडाय धीमाहि तन्नो दंधी प्रचोधयात् ओम नारायनाय विदमाहि वासुलेवाय धीमाहि तन्नो विष्वतो प्रचोधयात् ओम नंदरंदनाय विदमाहि राधा प्रियाय धीमाहि तन्नो प्रचोधयात् कालोत्भवानिच पुस्वांजरिम्मयादत्त ग्रिहान परमेश्वर ससांगाहि सायुथाहि शवक्तिकाहि बगवतेश्दी द्वारिका धीशाय नमहां उभेश्चनार विंदेश्व मंत्र पुष्वांजरिम्शमर्भयामी काये लवाचा मनसंत्री रवावुत्यात्वनावा प्रकतेश्वभावत करोमियत्त्त्त सकरंबरस्मई नाराय नायति समर्पयामी यानि गानेच पापाने जरमांत्र गृतानेच तानि शर्वान नश्यन्तू प्रदक्षिना पदे पदे पुल स्रिमत भागवत महापुरान की, स्रेवेद व्यास्री महाराज की, विश्वुदी उजी महाराज की, वारिकादी श्वगवान की, वालंका देविस्तान की, लक्ष्वेंक्डे श्वगवान की, रिजान की नाद भगवान की, गोदा रंग नाद भगवान की, रामान स् जय जय स्वामी जी महाराज की, अखंड वारत राष्ण की, यह जय स्रियाधी, जय स्रियाधी, जय स्याधी देखो इन 6,00 में किसी ने समय से फागवति नहीं सुन पाई है तो कल फागवति की पुर्णाउती है जो 6,00 में बराबर ने सुन सके कल फुर्णाउती के समय जो फागवति को स्रमंट कर देता है उसको पूरा-फुरा फल बिलता है इसलिए कल समय से तीर वज़े से पसार करके आप पुरी भागवत का फल प्राप्त करें और कल भागवती मुराणदी के मारत में आगे तिन दिन का नानिवाय का माहिरा रहेगा तो आप सम लोग उस माहिरा कर भी आंद लेंगे और आज की तदा भुरुवान का प्रशाद लेकर गया होने तास्तान पदर लेकर और एक और सिस्टा मारासर की भागवत स्रीधाम दिन्दावने होने जागे है 16. будवरी से 22 अदिर तक जिसमें ब्रश चराशी कूस की यात्रह भी वहां के देवारा लगवाई जाएगी जोड़खते भादबान के थाम अपने पुट्ष्य जराशी कूस और चाहते हैं वुल्बखी रिलार कीजे प्रशाजी है स्ओल पर्पटि की शृरिया, एवं अद्रे शी वर्मा की ओर से, शेङगरी शिख्री की प्रशाजी विजा रही है, एवं श्रीपती सरिता पहँं की चोलिया की ओर से, और इन संत्री की प्रशाजी にEER रही है, आप सभी मक्त देरों से अपरोज है, कि प्रशा आप सभी लोग मंच में चड़ें कोई भीड़ने लगाए आराम से आई सभी को आउसार मिलेगा सभी को दर्शनलाब मिलेगा आप बिल्कुल आराम से हैं उताव लेना हो आप अजड़ें መड़ें को आराम से आराम से ही लोग मिलेगा आराम से आराम से लोग मिलेगा विल्कुल आराम कि वह के ऐस दिए मुझा नहीं है अपरट पूज ने में ये हिए आ मासे कौनधे आई ये इनि वार्व दर्सन करके दिए निकल देजून देज दर्सन के निकल देजल करके झाल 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 भुली बाके भी हर एला लेती है जह लुप से खाल पंथ है से सब्सक्राइब नियुक्त सब्सक्राइब टॉली को तुक्त के अजाओ बिद्ध तुक्त सब्सक्राइब पेंचे साध्य दून बॉली दुक्त पुलिक बंदावर में हनी लाल की है आराम से हाराम से ऐजे वे लिद्यकों पर आणिषि को जिए गुए दिए भुली बिल्दा वुल्ब भुली ऑव भुली ऑगर ईधिए ओ भूठे बूठे नेनन के तो ओ मीठे मीठे बैनन के तो साबरी सलोनी सूरत के तो ओ प्यारी प्यारी मूलते के तो बाव की बिहारी खजराले तेरे मोटे मोटे नेनन बाव की बिहारी खजराले तेरे मोटे मोटे नेनन है न दर न लग जाए उन दर न लग जाए उन दर न लग जाए तो जूत वे नास वे उन ता जल की खोरी मेरे दिकर मरोरी रंद रस्में प्याए उन दर न लग जाए जूत वे वे में तो न लग जाए उन दर न लग जाए ता कि बिहारी खजराले तेरे मोटे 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 ने सभी जोगे हुए तर्बंधर करेगे इन वालेगी जें हो आँखों का काजल, पिर जिगर है घायल, तेरे प्यार में प्रागल, तेरे प्यार में प्रागल कर जाई रे, कज़रा रे, तेरे मूटे मूटे ने, भैखाल दुर्ग जए, उन्दर ना लग जए, उन्दर ना लग जाए प्येकर फ्यार आए धी जाए लाए इन्दरे कया है वहा ने लग ज渍 करेंबों YES जेंल, जेंल, ज्येंतरतताव में करेंगा है लिए बवित् nessa यीवे प्तान शेल, दिए ये खाइन है मूटे झाल थाए जाल, जए हम् Laurie Yo loved तेरी मुखुट के लटकर तेरी अधर के मस्कर तेरी अधर के मस्कर ओ पलिहारी रे खज़रा रे तेरे मुझे मुझे रे तेरी मुझे मुझे रे खज़रा रे खज़रा रे तेरे ने न आ तिरे दिल में भसकी दिएना ओ खज्रा रहे तेरे भाठी लेना ओ पाकी भिहारी तेरे मुते मुञें आई माजी मा लगी जाए मेरो काहा गुलावे को खो कि सुरी मेरी को सुमे करी देरो काहा गुलावे को खो कि सुरी मेरी को सुमे करी मेरो काहा गुलावे को खो कि सुरी मेरी को सुमे करी मेरो काहा गुलावे को खो कि सुरी मेरी को सुमे करी कि सुरी मेरी को खो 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 गुर्दू ने खले मगें नहीं आ नहीं ती नहीं हो हरी हो काणा खेले नजी जी ने अगरा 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 स्री आधा बिस्वानों की कली की सोरे मेरे खुस्व के कले दी आधा बिस्वानों के लगे की चोरे मीरी कुस्व कले मेरा बाहा खुलाब को फोल पिसोरी मेरे तुर्थों पेकले मेरो जाना खुलाब को फोल पिसोरी बीरे तुर्थों पेकले पिसोरी मेरे तुर्थों पेकले पिसोरी मेरे तुर्थों पेकले पिसोरी मेरे तुर्थों पेकले वली राध्यारणी जर्कार रिती जे श्री हर्माण जी महाया जी जे जे और कल विस्राम दिवस की कथा, कल सुदामा तृत्रित का भरणन और परच्छित मुक्ष आदी कथा, महारिश्य की जवारा स्रमन कराई जाएगे, आप अंतिम दुनों सभी अधिश्य देख सांक्या म और भग्मान की कथा को सवन्ड करके फुने लावर्जित करें। स्री राध्यारणी।